हरदा जिले के राम भरोस विश्वकर्मा प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना के पहले लाभार्थी बन गए हैं। राम भरोस विश्वकर्मा जिले के गांव अम्बगांव कला निवासी हैं, जिन्हें अधिग्रहित भूमि के एवज में अब 21 लाख रुपए से अधिक मुआवजा मिलेगा। कार्यक्रम के दौरान प्रदेश के कृषि मंत्री कमल पटेल मौजूद रहे, जहां उन्होंने प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना की प्रशंसा करते हुए पीएम का आभार जताया। प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना की घोषणा इसी वर्ष 24 अप्रैल को की गई थी। योजना के पायलट प्रोजेक्ट में Madhya Pradesh के हरदा और डिंडोरी जिलों को शामिल किया गया था। योजना के तहत ड्रोन कैमरे से रिकॉर्डिंग कराकर भूमि के स्वामित्व का निर्धारण किया जा रहा है। देश के पहले लाभार्थी हरदा जिले के ग्राम अम्बगांव कला निवासी राम भरोस विश्वकर्मा बने हैं। कृषि मंत्री कमल पटेल ने प्रधानमंत्री को लिखे पत्र में बताया कि राम भरोस विश्वकर्मा के खेत और घर अधिग्रहित हो गए थे, जिस पर कुआं और कई पेड़ लगे थे, लेकिन भूमि के स्वामित्व संबंधी दस्तावेज नहीं होने से वह मुआवजा भी हासिल नहीं कर पा रहे थे। लेकिन प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना में मूल्यांकन कराकर अब उन्हें 21 लाख रुपए से अधिक का मुआवजा मिलेगा।
भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किसान की आय दोगुना करने के लिए किसान कानूनों में संशोधन किया है और एक प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना जो 24 अप्रैल 2020 को पंचायत दिवस के दिन उन्होंने शुरू की है, ये गांव की तकदीर और तस्वीर बदलने वाली है, गांव को आत्मनिर्भर बनाने वाली है और उसका लाभ मिलना प्रारंभ हो गया है। हरदा जिले के अबगांव कला गांव में किसान राम भरोस विश्वकर्मा, जिसका मकान, कुआं, पेड़ और उसका घर की जो आबादी में बसा हुआ था, 4 लेन रोड के अंदर आया, लेकिन चूंकि पहले आबादी का मालिकाना हक नहीं था, इसलिए उसको 1 रुपया भी मुआवजा नहीं मिला। जब मैं गांव में गया तो मेरे पास वो शिकायत लेके आया और रो रहा था कि भैया मैं बर्बाद हो गया, मेरे को 1 रुपया नहीं मिला, मैं कहाँ जाऊँ। मैंने कहा क्या हो गया, तो बोले मेरा मकान और कुआं और ये सब 4 लेन रोड में निकल गया, नेशनल हाईवे NHI में, लेकिन मुझे 1 रुपये का मुआवजा नहीं मिला, इसलिए कि मेरे पास मालिकाना हक नहीं है। इसी बीच प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना हरदा जिला पायलट प्रोजेक्ट में आया और ड्रोन कैमरे से उस पंचायत का सर्वे हो गया। मैंने उससे प्रमाण पत्र उनको दिया और उसके बाद कलेक्टर SDM से बोलकर उनका सर्वे कराया और कल ही उसके मकान का 4 लाख, कुएं का 2,30,000, पेड़ के 20,000 और 13 लाख रुपए उसके प्लाट के जो आबादी में था, चूंकि प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना से उसको प्रमाण पत्र मिला। इस प्रकार 21,14,000 से भी अधिक राशि उसको मिलेगी, उसकी स्वीकृति हो गई है और उस किसान के जीवन में जो अंधेरा था वो प्रकाश में आ गया। मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को उस किसान की ओर से, गांव की ओर से बहुत बहुत बधाई देता हूं कि उन्होंने गांव को आज़ादी अब दिलाई है, गांव का अब विकास होगा। और इस प्रकार एक किसान को, जो देश का पहला किसान हुआ है राम भरोस विश्वकर्मा, जिसको आबादी का मालिकाना हक मिला है, बहुत बहुत बधाई। प्रधानमंत्री जी का धन्यवाद और आभार।
राम भरोस विश्वकर्मा, ग्राम अबगांव कला का।
हूँ।
क्या करते हैं आप?
मैं किसानी भी करता हूँ, कारीगरी काम करता हूँ, लकड़ी का भी काम।
आपको प्रधानमंत्री के लिए 21 लाख रुपए की सम्मान निधि मिली है, क्यों मिली है?
जी। ये सम्मान निधि मेरे को मतलब मेरी जगह रोड किनारे 20 डिसमिल जगह जो थी वो ये हाईवे, नेशनल हाईवे जो निकल रहा है, इसमें निकलने के कारण मेरे को ये स्वामित्व योजना जो प्रधानमंत्री जी ने जो निकाली थे, ये मेरे मतलब जो आवास योजना थी ना, जो मतलब बगैर लगानी मतलब सरकारी ज़मीन थी, ये मेरे पास में कुछ भी दस्तावेज नहीं था। ये क्या उसका दस्तावेज मतलब सम्मान ये स्वामित्व निधि योजना के कारण मतलब निकाली, प्रधानमंत्री जी ने जो निकाली है उसमें सर्वे किया गया, वो सर्वे के कारण मेरे को मतलब ये सम्मान मिला गया।
सर्वे में आपका क्या क्या सामान,
क्या सर्वे में ये मतलब एक कुआं है, मेरा मकान है, भोलेनाथ का मंदिर है और मतलब ये झाड़ पेड़ जो भी है वो सारा सर्वे में आया है। क्या
उसके लिए आपको कितनी राशि मिली?
21 लाख रुपए की राशि कुछ ऊपर भी है, पर 21 लाख रुपए और कुछ ऊपर रुपए की राशि में।
तो आप क्या मानते हैं कि जो प्रधानमंत्री की सम्मान निधि जो स्वामित्व योजना है वो ठीक है?
मैं तो उसका बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ प्रधानमंत्री जी का और ये हमारे पूज्य कमल पटेल जी का, प्रधानमंत्री जी का।
और उनके द्वारा बताया गया था कि नेशनल हाईवे का जो रोड बनना है उसमें उनकी जो संपत्तियां हैं वो अर्जित की जा रही है और इस कारण से उस पर 2 पेड़, 2 मंदिर, 4 कमरे और एक कुआं, इस प्रकार की संपत्तियां बताई गई थी, जिसकी जांच हम लोगों ने कल करवाई है। कल जो जांच करवाई गई संबंधित विभागों से, PWD से, REES से, जिला पंजीयक कार्यालय के जो अधिकारीगण हैं उनसे, उन सबसे जांच कराने के बाद में उसकी 21 लाख रुपए का मूल्यांकन किया गया है और आगामी कार्रवाई हेतु वो उसको National Highway Authority of India के यहाँ के जो हरदा इकाई के जो अधिकारी है, परियोजना निदेशक, उनको प्रेषित किया गया है। राशि के मूल्यांकन में प्रथम दृष्टया फेरबदल की कोई आशंका नहीं है, मूल्यांकन कल ही हुआ है और अब इसमें नियमानुसार कार्रवाई करके उनको मुआवजा वितरण भविष्य में किया जाएगा।
प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के तहत हुए आयोजन में कृषि मंत्री कमल पटेल के साथ साथ स्थानीय जनप्रतिनिधि और बड़ी संख्या में किसान मौजूद रहे। हरदा से कपिल घाटे की रिपोर्ट।